ऐसे ही यहाँ पे रास्तों में ना स्वरोजगार के लिए लोग ऐसे ही अपनी दुकानें खोले रखते हैं।
हाँ मैं तो मैगी चाय
मैगी बनाते हैं, चाय मिल जाएगी आपको यहाँ पे।
हाँ।
और शानदार फ्रूट्स रखे हैं इन्होंने।
हाँ शानदार फ्रूट।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, की हाल चाल। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे ही होंगे। मैं आपका अपना दोस्त भूपेंद्र सिंह स्वागत करता हूँ पहाड़ों से एक और नए फ्रेश कमाल और न्यू ब्लॉग में आपका। फ्रेंड, आज मौसम ना काफ़ी अच्छा हो रखा है सुबह से ही। बारिश तो हो नहीं रही है, लेकिन मौसम तो फिर भी बारिश वाला ही बना हुआ है। मैं एक बार नज़ारे दिखाता हूँ आपको। फ्रेंड, ये देखिए आज का व्यू, मस्त व्यू देखने को मिल रहा है आज भी। बारिश नहीं हो रही है, बारिश बंद है, सुबह से ही बारिश नहीं हो रही है, रात को भी बारिश नहीं हुई, लेकिन नज़ारे काफ़ी औसम आ रहे हैं, मस्त एकदम। तो फ्रेंड, कैसा लगा मौसम सुबह का, कमेंट में ज़रूर शेयर करेगा। और इस खूबसूरत मौसम के साथ ही ना आज का व्लॉग शुरू कर लेते हैं और देखते हैं क्या हो सकता है दिन भर। चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सो फाइनली फ्रेंड, हम लोग आ चुके हैं घर से। मैं भी जा रहा हूँ और हरीश भाई भी आ रहा है मेरे साथ। हम लोग जा रहे हैं पड़ोस पे अपने फैमिली के यहाँ पे, क्योंकि आज वहाँ आज भी श्राद्ध है, आज नवमी का श्राद्ध है, तो उन्होंने ना भोज के लिए निमंत्रण दिया था हम लोगों को भी, तो वहाँ जाना हो रहा है अभी। तो चलते हैं फ्रेंड उनके घर पे और देखते हैं कितना समय लगता है वहाँ हम लोगों का। बाकी मौसम कितना शानदार हो रहा है, आप देखिए अपनी स्क्रीन पे, मस्त व्यू आ रहा है आज। और ख़तरनाक बारिश हुई ना कल तक की, देखिए मक्का पूरी तरह से ख़त्म हो गई है, सभी मक्का टूट के गिर चुकी है। और इसमें जो राजमा लगी थी ना वो भी ख़त्म हो चुकी है। तो इसीलिए ना हमेशा जब राजमा लगाते हैं तो उसमें लकड़ी के डंडे गाड़ने चाहिए। देखिए मैंने क्लिप आप लोगों के लिए शूट किया हुआ है। बारिश के साथ साथ जो हवा चल रही थी ना काफ़ी तेज़, उससे ये सारा नुकसान हुआ है। उन्होंने ना मक्का में राजमा लगा रखी थी, उनकी तो सारी मक्का टूट गई और राजमा भी उसमें ख़राब हो गई। हम लोगों ने डंडे गाड़े हुए थे राजमा के लिए, तो हमारी राजमा सेफ़ है बारिश में। और ना सबसे बढ़िया तरीका भी राजमा का यही रहता है कि राजमा जब जम जाती है उसके बाद ऐसे ही डंडे गाड़ने चाहिए उस पर, ताकि उसके बेल जाए, बारिश आए, तूफान आए, कुछ भी होए ना तो ख़राब ना हो, टूटे ना। और इस खेत में देखिए पहाड़ी अरबी हो रखी है, कितनी बड़ी बड़ी हो गई है ना इसके पत्ते। इन पत्तों की सब्जी भी काफ़ी अच्छी बनती है, अरबी की सब्जी तो बनती ही है। फ्रेंड, चलते चलते ना हम लोग उनके घर के नीचे पहुंच चुके हैं। ये रहा ऊपर पे उनका घर जहां हमको जाना है। और पिछली बारिश में ना इनके घर के आगे से ही इतना भयंकर मलबा आया था, यानी कि लैंडस्लाइड हुई थी। बहुत डर लगा था उसे देख के, उस मंजर को, क्योंकि बहुत रिस्की हो गया था इन लोगों के लिए भी यहाँ पे रहना। जो पिछले साल तीन बारिशें लगातार हुई ना, तो पूरा यहाँ से मलबा गिर गया था। पहुँचते हैं उनके घर में और देखते हैं कितने लोग वहाँ पर आ रखे हैं।
तो फाइनल फ्रेंड हम लोग ना उनके घर पे पहुंच चुके हैं और यहाँ से देखिए कितनी शानदार वैली व्यू देखने को मिल रहा है, मस्त लग रहा है। और अभी चला है खाने का समय, तो सभी लोग ना यहाँ बैठ के आराम से खा रहे हैं। खाने में आपका दाल, सब्जी, चावल, साथ में खीर, हरी मिर्च, बहुत कुछ है। तो साथ में ना छोटे छोटे क्यूट बच्चे भी खा रहे हैं और खाने का समय भी हो ही चला है, जिसलिए हम भी यहाँ पर आए थे, हमको भी निमंत्रण दिया हुआ था। ये भी ना हमारा एक परिवार ही है, कुछ फैमिली यहाँ पर रहती हैं, तो उनके यहाँ भी आज श्राद्ध था, तो उन्होंने हमें निमंत्रण दिया था इस भोज के लिए। और बच्चे देखिए मस्त खा रहे हैं अपने छोटे छोटे। तो फाइनली दोस्तों श्राद्ध निमंत्रण के बाद ना अब मैं आ चुका हूँ kasiyalekh market पे और आपको भी घुमा के लाऊंगा। ये चाउमीन मोमो की शॉप देख रहे हैं, यहाँ पे मैं अभी खड़ा हूँ। तो आपको ना यहाँ से सतबुआ की तरफ घुमा के लाता हूँ। ऐसे ही छोटी छोटी शॉपें ना रोडों पे खोल रखी हैं लोगों ने स्वरोज़गार के तहत, तो आपके साथ भी वो मैंने शेयर करना है और साथ में ना कुछ जानकारी भी आपको दूंगा। तो यहाँ से चलते हैं सतबुआ की तरफ को और रास्ते में जंगलों के बीच में छोटी छोटी शॉप मिलेंगे ना, वो आपको दिखाऊंगा। तो चलते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड kasiyalekh market से ना अब रामगढ़ की तरफ जाने लगा हूँ मैं और अभी कसियालेख के पास में ही हूँ। तो यहाँ से लगभग ना दो किलोमीटर ऊपर जाना है मैंने। एक मस्त जंगल आ रहा है सामने, तो ये जंगल में क्रॉस करना है। फिर आपको थोड़ी सी जानकारी दूंगा, शानदार व्यूज़ दिखाऊंगा और छोटी छोटी शॉप खोल रखी है ना लोगों ने, वो आपके साथ शेयर करूँगा। दोस्तों रोड देख रहे हैं कितनी मस्त लग रही है, आसपास ऊपर नीचे पूरा जंगल है और ये रोड मेन रोड है रामगढ़ मुक्तेश्वर भवाली वाला। काफ़ी मस्त लग रहा है अभी तो बाइक चलाने में काफ़ी मज़ा आ रहा है इस रोड में। और जंगल कितना प्यारा लग रहा है ना, पूरा बांस का जंगल है, एकदम ना ठंडी ठंडी फील हो रही है अभी, क्योंकि मस्त लग रहा है अभी जंगल भी। आपको कैसा लगा कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड फाइनली हम इस शॉप के पास में पहुंच चुके हैं और ऐसे ही इस रोड पे ना छोटे-छोटे लोगों के स्वरोजगार हो रहे हैं, जो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा था आज। बट ये वाली शॉप तो अभी बंद है। यहाँ से आप ऊपर को ऊपर की तरफ चलता हूँ सतबुआ की तरफ, एक दो शॉप और हैं। फिर सतबुआ से आगे जाते हुए ना रामगढ़ से पहले जंगल में भी ऐसे ही छोटे-छोटे आपको शॉप देखने को मिल जाएंगी, जहाँ पे ये लोग ना चाय, कॉफ़ी, मैगी और साथ में जैसे टूरिस्ट आते हैं ना इस रोड से, मेन रोड से होते हुए, तो उनके लिए सारी सुविधाएं जैसे खाने पीने की रास्ते पे उपलब्ध कराते हैं। फ्रूट्स के सीज़न में आपको फ्रूट्स देखने को मिल जाएंगे इनके पास। तो यही सब था। ये वाली शॉप तो बंद है, हम चलते हैं थोड़ा सा ऊपर और। नहीं ना फ्रेंड, वहाँ से थोड़ा सा ऊपर आने के बाद एक शॉप और मिल चुकी है हमें, ये शॉप खुली हुई है। तो ये देखिए, तो ऐसे ही मैं आपको बता रहा था ना, नीचे वाली शॉप तो बंद थी, ये वाली शॉप खुली हुई है। ऐसे ही यहाँ पे रास्तों में ना स्वरोजगार के लिए लोग ऐसे ही अपनी दुकानें खोले रखते हैं। और अंकल जी ने भी मस्त यहाँ पर अपनी शॉप खोल रखी है। यहाँ पर फ्रूट्स भी रखे हैं, मस्त एप्पल है ये, पहाड़ों का ओरिजिनल एप्पल पुराना वाला।
और साथ में ना आपको चाय मैगी वगैरह भी खानी है तो यहाँ पर आप खा सकते हैं जब भी आप मुक्तेश्वर को आ रहे हैं इन इस मेन रास्ते से होते हुए मुक्तेश्वर रामगढ़ वाले। ऐसे ही बहुत सारी आपको दुकानें मिल जाएंगी छोटी छोटी, जो स्वरोज़गार है ना उसके प्रति ये लोगों को जागृत भी करता है और इनका जो काम है ना काफ़ी अच्छा है। यात्रियों को भी इससे काफ़ी सुविधा मिल जाती है। अब जैसे बहुत दूर से आ रहे हैं लोग, यहाँ पर अगर उनको रुकना है, चाय पानी पीनी है तो यहाँ पर बैठ के आराम से चाय पानी पी सकते हैं और साथ में मैगी वगैरह खा सकते हैं। बाकी शानदार आसपास की वैली व्यू आ रहे हैं आसपास, तो उसका लुत्फ़ तो उठा सकते हैं। तो दोस्तों अंकल जी की शॉप आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। और कभी भी इस रास्ते से आप आते हैं ना तो यहाँ पर रुकिए, मस्त पहाड़ी कड़क चाय पी के जाइए, साथ में मैगी वगैरह आपको खानी है वो खा के जाइए। जिससे होगा ये ना कि आप लोग यहाँ पर आएंगे, रुकेंगे, चाय पानी वगैरह पियेंगे तो इनको भी अच्छा लगेगा और साथ ही जैसे इनका अपना रोज़गार है ना उनको उसमें भी इनको सहायता मिल पाएगी। तो अंकल जी से पूछते हैं क्या क्या बनाते हैं यहाँ पे, क्या क्या बनाते हो दादी आप?
हाँ, मैं तो मैगी चाय
मैगी बनाते हैं, चाय मिल जाएगी आपको यहाँ पे।
हाँ।
और शानदार फ्रूट्स रखे हैं इन्होंने।
हाँ, शानदार फ्रूट।
ये पुराना वाला सेब है ना जो रॉयल डिलीशियस होता है।
हाँ। हाँ।
तो ये है दोस्तों हमारे यहाँ का पुराना सेब, रॉयल डिलीशियस बोला जाता है इसको। खाने में काफ़ी टेस्टी होता है, काफ़ी मीठा सेब होता है ये। तो आप कभी भी यहाँ पर आना चाहते हैं तो ऐसे ही रास्तों में आपको बहुत सारी शॉप मिल जाएंगी जिसमें लोग अपना स्वरोज़गार करते हैं। तो आप आ सकते हैं और यहाँ पे ना आराम से चाय पी सकते हैं। तो हम तो निकलते हैं थोड़ा सा ऊपर और वहाँ से काफ़ी मस्त व्यू मिलेगा सामने। दो मोड़ ऊपर जाके ना काफ़ी अच्छा व्यू आने वाला है, व्यू आपके साथ शेयर करता हूँ। हम लोग निकलते हैं ऊपर और अंकल जी की शॉप आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलना हो दादी, ठीक है।
हाँ ठीक बढ़िया है।
तो फाइनली दोस्तों हम लोग ना उस पॉइंट पर आ गए हैं जहाँ से मैं आपको बता रहा था कि शानदार वैली व्यू देखने को मिलता है, हिमालयन व्यू देखने को मिलता है। हिमालय व्यू तो आज आजकल देखने को नहीं मिलता है क्योंकि आजकल बरसातों का सीज़न है, लेकिन वैली काफ़ी शानदार देखने को मिल रही है। तो आपको व्यू दिखाता हूँ और रास्ते में आपको जो शॉप दिखाई ना मैंने वो क्या कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जब भी आप इन रास्तों से गुजरते हैं ना तो एक पल के लिए इनके पास भी रुक जाइए, चाय पीजिए, मैगी खाना है मैगी खाइए, आपको भी आराम और सुकून मिलेगा और उनका भी कुछ भला हो जाएगा। तो यही सब मैं आप लोगों को दिखाना चाह रहा था कि कैसे लोग यहाँ पे स्वरोज स्वरोज़गार के लिए भी अपना काम कर रहे हैं और काफ़ी मेहनत करते हैं रोड रोड के साइड पे ऐसे छोटी छोटी दुकानें लगा के, क्योंकि टूरिज़्म क्षेत्र है, टूरिस्ट यहाँ पे बहुत चलते रहता है, तो इस चक्कर से भी लोग यहाँ पर अपना व्यवसाय करते हैं। आपको बढ़िया से बढ़िया फल मिल जाएंगे इनके पास, जूस मिल जाएंगे, बहुत कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो ये सेल करते हैं। तो एक बार ज़रूर रुकिएगा ऐसी शॉप अगर आपको दिखें। जब आप रामगढ़ से मुक्तेश्वर की तरफ निकलेंगे ना तो स्टार्टिंग में ही आपको रामगढ़ पार करते ही आपको ऐसी दुकानें मिल जाएंगी और उसके बाद हमारे इस एरिया में कुछ दुकानें लगी हुई हैं जिनमें लोग अपना काम कर रहे हैं। तो कैसा लगा ये सब आपको कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। अब मैं ना आपको यहाँ से नज़ारे दिखाता हूँ, बेहतरीन व्यूज आ रहे हैं यहाँ से। तो फाइनली फ्रेंड अब आपको यहाँ से व्यू दिखाता हूँ। ये सामने वाला जो जंगल है ना, वो हम क्रॉस करके यहाँ पे पहुँचे हुए हैं और यहाँ से नज़ारे देखिए वैली के, काफ़ी मस्त व्यूज़ देखने को मिल रहे हैं। सामने का आपका भटेलिया और गंगवा चौर का एरिया, सामने आपका दाड़ीमा एरिया जो गांव दिख रहा है, सुनकिया एरिया। धूप भी कितनी मस्त लग रही है ना, यहाँ पे धूप है, उसके आगे धूप नहीं है। वहाँ घाटियों पर पूरा कोहरा है, उस तरफ को मुक्तेश्वर घाटी है और हिमालयन व्यू भी दिखता है यहाँ से काफ़ी बढ़िया, लेकिन आज तो दिख नहीं रहा है क्योंकि घाटियों पर आप देख सकते हैं दूर दूर तक बादल कोहरे देखने को मिल रहे हैं। बाकी यहाँ से नज़ारे आप लोगों को कैसे लगे कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। दूर दूर तक का खुला व्यू देखने को मिल रहा है और पहाड़ों की ऊंचाई पर जहाँ पर आपको कोहरा सा दिख रहा है ना, तो यहाँ से हिमालयन व्यू काफ़ी बढ़िया दिखता है, हिमालय की चोटियाँ काफ़ी बढ़िया दिखती हैं इस जगह से। आजकल तो बारिश का सीज़न है, अगले महीने यानी अक्टूबर से काफ़ी बढ़िया हिमालय की चोटियाँ दिखना शुरू हो जाएंगी। और नीचे गांव की बसावट है काफ़ी प्यारी, तो मस्त नज़ारे आ रहे हैं, मस्त व्यू आ रहा है। तो फ्रेंड कैसे लगे यहाँ से नज़ारे आप लोगों को कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। अब ना निकलते हैं वापस kasiyalekh market को। सामने मस्त घना जंगल है, जंगल भी क्रॉस करना है। करीब दो किलोमीटर ऊपर आ गए थे कसियालेख से रामगढ़ की तरफ, यानी कि सतबुंगा के पास में है अभी हम। और वैलीज तो काफ़ी मस्त आ रही हैं शाम के समय। फाइनली दोस्तों पहाड़ों पर आज के दिन की भी प्यारी सी शाम हो चली है और इस शाम के साथ ही अपने ब्लॉग को करते हैं एंड। आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा मिला और लोगों का स्वरोजगार कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे आपसे कल नए ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा।